बीते दिन यहाँ पर एक घटना को अंजाम दिया जाता है। उस घटना स्थल पर हम मौजूद हैं। आप ज़मीन पर खून के निशान देख रहे होंगे। एक शख्स की यहीं पर हत्या की जाती है और वो हत्या का खुलासा ये होता है कि वो अपने भाई की हत्या कर देता है। बताया ये जा रहा है कि वो अपने उसकी भाभी से उसका नाजायज़ संबंध था। अब इसी मामले को लेकर हम उस परिवार से भी बातचीत करेंगे, लेकिन किस तरीके से घटना को अंजाम दिया गया इस वीरान में लाकर उस व्यक्ति को और यहीं पर उसकी गला रेत कर हत्या कर दी जाती है रोड पर। यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें भी मिलती हैं जिन हथियार से उसकी हत्या की जाती है और कितनी निर्मम तरीके से हत्या की जाती है। जो लोग उस समय वक्त इस डेड बॉडी को देखे थे, सारे लोग सहम गए थे। इस तरीके से की हत्या को देखकर कहीं ना कहीं क्षेत्र में पूरे तरीके से भय का माहौल बना हुआ है। स्थानीय लोग कुछ हैं, इस गांव के आसपास के लोग हैं जो उस समय घटनास्थल पर आए हुए थे। हम उनसे बातचीत करेंगे कि आखिर वो लोग क्या यहाँ पर देखे थे, यार इस घटना को लेकर क्या जानकारी है। कुछ लोग हम उनसे बातचीत करते हैं। आप यहाँ पर आए हुए थे?
हाँ आए थे देख को यहाँ जो है सब आदमी थे और देख लौट गए फिर।
हम्म, हम्म। क्या देखा आपने, किस तरीके से डेड बॉडी पड़ी थी यहाँ पर?
क्या करते? ये तो डेड बॉडी का सर वहाँ था और जो पैर इधर था।
हम्म, हम्म।
हाँ पश्चिम साइड जो है पैर था और पूरब साइड सर था, वहीं उसके गला जो है काट काटा था बस।
हथियार भी यहीं कहीं इर्द गिर्द मिला था।
मिला था हाँ सब आए थे दरोगा साहब ले गए थे।
हाँ। घटना के बारे में क्या आपको पता चला, क्या जानकारी मिली खबर से या फिर आसपास के लोगों से कि आखिर क्यों इस तरीके की घटना को अंजाम दिया गया?
नहीं बस वही है उसकी भाभी करवाई ही है।
हम्म।
उसका देवर किया है अपने भाई बड़े भाई को मारा।
अच्छा, जो बातें निकल कर आ रही कि भाभी से उसका नाजायज़ संबंध था, इसी बात को लेकर।
हाँ इसी बात को।
अच्छा, ये ये भी लोग कह रहे हैं कि जो उसका भाई था उसका वो दूसरी शादी थी, इसके पहले भी उसकी एक बीबी थी कोई।
हाँ घर वाली पहले थी वो जो है रांची की थी जो ऐसा काम करवाई है।
अच्छा।
हाँ रांची की थी।
हम्म।
हाँ।
पिताजी वो तहरीर देते हैं उनके कि उन, उनके बेटे के द्वारा ही उनके बेटे की हत्या की गई है, तो इसके बारे में आप लोगों को कुछ जानकारी है कि आखिर पिता को कैसे पता चला कि उनके बेटे ने ही हत्या की है?
अच्छा है ना सब जो जुटने के बाद जो यहाँ एक जो मर गया आदमी जिसका हत्या हुई थी वही उसका बच्चा आया तभी तो यहाँ सब चीन पाए।
हम्म।
वो बम्बई रहता था आज पाँच सात दिन पहले शायद आया था यहाँ। उसकी एक जो घर वाली औरत है उसकी औरत की बच्ची शादी करने वाली है।
हम्म।
तो वो आया था यहाँ शादी के लिए। हाँ तो इसीलिए जो है वो जो दूसरी औरत थी वो सोच रही थी कि पैसा कौड़ी सब यहीं खर्च करेगा ये इसलिए जो है इसका काम करवा दी।
हम्म। अच्छा, मतलब उसको ये था क्योंकि लेकिन तुम बच्चे तो उसके ही थे,
बच्चे उसके थे लेकिन जो दूसरी बीवी थी उसके पास दो बेटे हैं और इसके पास दो जो घर वाली थी उसके पास दो लड़की हैं।
ये दूसरी बीवी थी। हम्म। अच्छा, पहली वाली बीवी थी, उसी के लड़कियों की शादी थी।
पहले वाली बीवी के। हाँ।
हाँ, तो शादी करने के लिए वो मुंबई से आया हुआ था।
आया हुआ था। अब यही मामला था।
चलिए देखिए, इस तरीके से जो भी स्थानीय लोग हैं यहाँ पे जहाँ पर घटना को अंजाम दिया गया है, वहाँ के कुछ लोग हैं जो इस तरीके से बता रहे हैं कि क्योंकि ये जो मामला है वो कहीं ना कहीं सुर्खियों में है, लोग इस बात को जान रहे हैं। अच्छा, बताया ये गया कि उसने खुद कबूल कर लिया जिसने हत्या किया उसके भाई ने कि हाँ हम इसीलिए किए हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ वो सब कबूल किया था। दरो थाने पे सब बता दिया उसके बाद और बता रहा था क्या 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 मालूम भाई दरोगा उठा के ले गए यहाँ से तुरंत तत्काल सब पकड़े गए ना।
हम्म,
हाँ रात में साले काम किए सुबह जो है सुबह सुबह छः सात बजे तक सब उठा लिए गए।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, आप कब पहुँचे थे? सुबह का क्या वक्त था?
सुबह के लगभग छः बज रहे थे।
हम्म। तो किसी ने देखा होगा तो सूचना दिया होगा इस तरीके से।
अरे अब जैसे कोई आए इधर लैट्रिन के लिए या किसी सब रोड है ना कोई यार मैदान के लिए सुबह आते हैं उसके बाद वो सब गाड़ी ले कोई इधर जा रहा है कोई भट्ठा है ईंटा के लिए कैसे सब अब देखे आके जुटे कि हाँ यहाँ जो है लाश पड़ी है किसकी है कोई यहाँ तो चिन्ह ही नहीं रहा था वो बाहर रहता था बम्बई इसलिए कोई चिन्ह नहीं रहा था।
अच्छा अच्छा, मैदान के लिए लोग सुबह में आते हैं इधर। हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा, कितना दूर है यहाँ से जिस व्यक्ति की हत्या हुई है उसका गांव कितना दूर है यहाँ से?
एक किलोमीटर होगा सर नदी आग, नदी पार करना होगा जहाँ जहाँ से हमको उठाए हो वहाँ से उतने आगे और उसका घर है।
हम्म, हम्म। अच्छा, पहचान नहीं पा रहे थे आप लोग?
देखे नहीं थे उसको कभी।
हम्म,
वो बच्चेपन से ही निकल गया था बम्बई शायद छोटा था तभी।
हम्म।
हम्म।
अच्छा, क्या मतलब वो लोग रात को लेकर गए थे या फिर क्या चीज़ें आप लोगों को जानकारी हुई?
नहीं शाम उ, उसका बच्चा जो था इतना बड़ा बच्चा है उसका वो बताया कि शाम को लिवा के गए थे सब्ज़ी उब्जी लाने के लिए और हमारे पिता को अब्बू को।
हम्म, हम्म, हम्म,
हाँ और अब सब्ज़ी लेकर आ गए ये और फिर उसके बाद गायब हो गए रात में। अब कब आए बच्चे थे भाई सो गए।
हम्म, हम्म,
अब ये लोग अपना मार पीट तब वापसी गए।
हम्म।
यही सब मामला समझ में आ रहा था जैसे हाँ सुबह में ढूँढने भी लगे।
अच्छा, फिर फिर ढूंढने लगे उसके बाद सुबह में। हम्म,
हाँ और उसके पास वो चार भाई थे ना ये।
हम्म, हम्म।
हाँ चार भाई में अभी ये बता रहा था कि भाई एक भाई तो बोला कि साले ये लोग मार दिए हैं ताला मार दिया था इसको बंद कर घर में।
अच्छा, अपने भाई को?
हाँ हाँ दूसरा भाई जैसे चार भाई में सबसे छोटा वाला ये काम किया है और तीसरे नंबर वाला जैसे बड़ा है बड़े से जो
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, ये दूसरे नंबर का था जिसकी हत्या हुई है।
दूसरे नंबर का हाँ तो सबसे छोटा वाला मारा है उसके उससे बड़ा जो था वो बंद किया था ताला।
हम्म।
वो दो
अच्छा, उस, उसको मतलब इस बात का डाउट था कि उसने मारा है।
हाँ क्योंकि ये इसके पहले एक बार झगड़ा वगड़ा किए थे शायद सब चले वो बता रहे थे कि मार देंगे तुमको ये कर देंगे वो कर देंगे। तभी उसको डाउट था दूसरे उससे जो बड़ा है।
अच्छा, इस घटना को लेकर क्या कहेंगे आप इस तरीके के मामले, क्योंकि कभी नाजायज़ संबंध को लेकर, कभी इस महिला से संबंध, उस महिला से संबंध, और इस तरीके की हत्याएं अक्सर होती रहती हैं, समाज में तमाम देखने सुनने को मिलती है। तो इस तरीके को क्या कहेंगे जिस तरीके से एक भाई अपने भाई को जिम्मेदारी देकर चला जाता है बाहर कि तुम छोटे भाई हो, तुम देखना, घर परिवार संभालना, अपनी भाभी को देखना, लेकिन इस तरीके का जो विश्वासघात होता है, इस तरीके के नाजायज़ संबंध हो जाते हैं और अंजाम इस तरीके का होता है, तो क्या कहेंगे जो इस तरीके की समाज में घटनाएं हो रही हैं?
अब क्या कहेंगे सब बुद्धि गड़बड़ी है और क्या है।
भाई पर भरोसा करना भी कहीं ना कहीं तो गलत है, अगर इस तरीके की घटनाएं होंगी।
गलत गलत हो ही गया।
भाई पर आदमी कैसे भरोसा करेगा, कैसे बीवी बच्चों को छोड़कर कोई बाहर जाएगा?
सही बात। नहीं जा सकता भाई।
उसको क्या पता है कि हम बाहर से आएंगे और ये लोग क्या साजिश रच रहे हैं, फिर हमारे साथ क्या हो जाएगा।
सही।
चलिए, इस तरीके के मामले हालांकि समाज में अक्सर सुनने को मिलते हैं। इस तरीके के नाजायज़ संबंध होते हैं और नाजायज़ संबंध के बाद अंजाम वहाँ तक पहुँच जाता है कि कोई शायद सोचता नहीं, सोच नहीं पाता होगा। उसी तरीके का अंजाम यहाँ पर हुआ जो साफ तौर से ये बता रहे हैं यहाँ के स्थानीय लोग हैं जो घटनास्थल पर मौके पर आते हैं और देखते हैं और जो भी सुनने को इन्हें मिलता है, क्योंकि उस उसके द्वारा पता चलता है जिसने घटना को अंजाम दिया उसके भाई के द्वारा, क्योंकि उसने कबूल किया कि हमने ही घटना को अंजाम दिया है। और देखिए लोग बता रहे हैं कि शाम को वो आता है, सब्जी लेकर घर जाता है, उसके बाद शाम को निकलता है, फिर पूरी रात वो गायब रहता है और आखिर रात में कब घटना को वो लोग अंजाम देते हैं यहाँ पर लाकर। ये वो जगह है, आप देखिए ये खून पूरा बिखरा हुआ। और जो भी लोग उस समय जब देख रहे थे, डेड बॉडी को देख रहे थे, तो कहीं ना कहीं लोग उस घटना को देखने के बाद कहीं ना कहीं लोग भयावह स्थिति के समझ रहे थे कि आखिर ये स्थिति यहाँ इस तरीके की है और ये जो क्षेत्र है वो वीरान यहाँ पर दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक तरीके का डर भी बना हुआ इस तरीके की घटनाएं अगर क्षेत्र में अपने आसपास, अपने गाँव के आसपास हो रही हैं।